Hey students, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बीएससी सेकेंड ईयर बॉटनी के फर्स्ट पेपर का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ। टॉपिक है वायु परागण। वायु परागण के बारे में आज हम लोग जानेंगे। परागण का वह प्रकार जिसमें परागकणों को उसके जाति के पुष्प के सुग्राहक वर्तिकाग्र तक पहुँचाने के स्रोत के रूप में वायु कार्य करता है, तो परागण की यह विधि वायु परागण कहलाती है। मतलब मान के चलो ये एक प्लांट है, ठीक है, और ये एक प्लांट है, ये इसका फ्लावर है, ये इसका फ्लावर है, ये मान के चलो मेल मेल फ्लावर है और ये फीमेल फ्लावर है। तो मेल फ्लावर का जो परागकण है वो हवा के माध्यम से, मतलब वायु के माध्यम से फीमेल के वर्तिकाग्र पर पहुंचती है, तो उसी जाति के, ठीक है, उसी जाति के पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र में पहुंचती है। तो इस क्रिया को, अगर ये वायु के माध्यम से हो रहा है तो इस क्रिया को क्या कहेंगे? वायु परागण कहेंगे। एक बार फिर से आप, आप लोग को समझाती हूँ। परागण की वह क्रिया, परागण की वह क्रिया जिसमें समान जाति के दो पौधे होंगे, तो उस जाति का जो पहला जो ये पादप है इसका परागकण दूसरे पादप के वर्तिकाग्र पर जाती है और ये परागकण को ग्रहण करती है, तो इस क्रिया को या फिर इस विधि को वायु परागण कहते हैं, ठीक है। वायु परागित पादपों में वायु परागण के लिए निम्नलिखित अनुकूलन पाए जाते हैं। जो भी पादप वायु परागण करते हैं तो ऐसे पादपों के कुछ अनुकूलताओं का होना जरूरी है, जिसमें पहला है हमारा वायु परागण प्रदर्शित करने वाले पुष्प। पुष्प किसे कहते हैं? फ्लावर को ना। प्रायः छोटे, रंगहीन, गंधहीन, आकर्षणहीन तथा मकरंदहीन होते हैं। जो भी फ्लावर वायु परागण करते हैं वो एक तो छोटे होते हैं, साथ ही उनमें कोई कलर नहीं होता है, रंगहीन होते हैं, ठीक है, और उनमें कोई स्मेल नहीं होता है, गंधहीन होते हैं, आकर्षणहीन मतलब अट्रैक्टिव नहीं होते हैं, ठीक है। सेकंड है परागकोशों में परागकण बहुत अधिक संख्या में बनते हैं, क्योंकि परागकणों के स्थानांतरण के समय बहुत से परागकण बीच रास्ते में नष्ट हो जाते हैं। जो वायु परागण करते हैं, जो पादप, उनके जो फ्लावर हैं, मतलब उनके जो फूल है, उसमें बहुत सारे परागकण बनते हैं, ठीक है, क्योंकि जो परागकण है वो हवा के माध्यम से क्या होता है, ट्रांसफ़र होता है। तो बहुत सारे जो परागकण है वो रास्ते में ही क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इसलिए उस पराग कोश में बहुत सारे परागकण बनते हैं। थर्ड नंबर पे है, इन पादपों के परागकण हल्के, चिकने तथा विशिष्ट रचना युक्त जैसे पाइनस। पाइनस एक जाति है, में पक्ष युक्त होते हैं ताकि हवा की सहायता से आसानी से उड़ सकें। जो वायु परागण करते हैं, जो भी पादप, उनके जो उनके जो फ्लावर हैं उनके परागकण हल्के होते हैं ताकि वो हवा में उड़ सके, ठीक है। साथ ही चिकने होते हैं और उनमें विशिष्ट प्रकार की रचनाएँ होती है, ठीक है। हवा में उड़ने के लिए उनको हल्का होना रहता है। फोर्थ नंबर पे है, अधिकांश पादपों का परागकोश विस्फोट के साथ फटता है, जिससे परागकण आसानी से वायु में मिलकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सके। जब जो फ्लावर है वो वायु परागण करने के लिए विस्फोट होता है, कोई कोई पादप के फ्लावर है जो फूल है जो विस्फोट होते हैं वायु परागण करने के लिए, तो जब वो फटता है, एक तो वो हल्का होता है, इस वजह से वो आसानी से वायु में मिल जाता है, मतलब हवा में मिल जाता है, साथ ही वो एक स्थान से दूसरे स्थान चला जाता है। पे देखेंगे, वर्तिकाग्र रोम युक्त या पंख युक्त होते हैं। जो वायु परागण करते हैं ऐसे पादप के जो वर्तिकाग्र होते हैं वो रोम युक्त होते हैं, मतलब जिसमें रोआ होता है, छोटे छोटे जो बाल होते हैं ना शरीर में, उसे ही रोम कहते हैं, ठीक है। या पंख युक्त, पंख किसे कहते हैं, विंग्स को, ठीक है, पंख युक्त होते हैं, जिसके कारण परागकण आसानी से उसमें फंसकर परागण संपन्न कर सके। इसमें अगर पंख होंगे और रोम होंगे वर्तिकाग्र में, तो जो नर का परागकण है वो उसमें फंसेगा और वो आसानी से परागण कर पाएंगे, ठीक है। इस कारण से वो आसानी से परागण कर लेते हैं। इसके उदाहरण देखेंगे, गेहूं, धान, घास आदि। हमारा टॉपिक यहीं ख़त्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर बताएं अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। Thank you.